नमस्वार दोस्वाप शबी का बहुत बहुत श्वागते दोस्वाप शबी को बता दे कि यह आने वाले दो दूनों के अंदर रिष्थे नाते तोडने पड़ेंगी किर encant, दोस्वाप शबी के जुनकाल में कुछ यह अचे महत्पुन गटना होने वाली है कुछ इशे सच्चाई आपके शामने आने वाले है जहाँ पर दोसों आपको कुछ लोगों से मुओ बोड़ना पढ़ेगा जिहां दोसों ये लोग नहीं ये पीट पिछे घात करने वाले हुए गुप्त शत्रू है जो दोसों आपको पिछले कषिमेशे घात करते आ रहे हैं और दोसों आने वाले दो दूनों के अंदर आपको इनकी स्चाइज शामने पता चले की और दोसों जब आफ इंशे वाकिय भूँगे तो आप शेवी को बता दें कि आप खुद इन शे कहेंगे कि रिष्टे नाति हम इन शे अभी तोड़ते हैं जिहां दोस्टों आप शेवी को बता दें कि आज का यह वीडियो आप शेवी के लिए शबशे यह दावशक वीडियो है इस वीडियो को आप भूल कर भी मिश मत किजिएगा और दोस्टों आने वाले जीवन भर आप इस व्यक्तिश अफ्शूर खाते रहेंगे और जीवन भर यह आपको रूलाते रहेगा जिहां दोस्टों वीडियो बहुत यह दा महत्पुन है इन्हें आप बिलकुल यह ध्यांश दिखिएगा अगर आप इस वीडियो की शार को शमज गए तो दोस्टों आप शिवी को बता दी कि आपके आँखे खुल जाएंगी कि आप किश लोगों के शाथ थे जिहां दोस्टों दोस्टों हमें कहते वे यह बात बहुत ही बुरा लग रहा है परन्तों यह बातों को आपके शान सामने लाना उतना ही जरूरी है जितना की जरूरी आपको इस वीडियो को देखना जिहां दोस्टों दोस्टों हम आप शिवी को बता दी कि पिछले कई शमेशी आपके पीछे बहुत शारे शत्रू लगे हैं जिहां दोस्टों जो आपको जान स्वे मार देना चाहता है दोस्टों एक दो शत्रू नहीं है बलकि चार स्वे पांच शत्रू है जो कि दोस्टों आपको बरवाद करना चाहता है लेकिन दोस्टों उनमें शे तीन एशे शत्रू है दो से तीन इशे शत्रू है जो कि आपको जानशे ही मारना चाहता है और दोसों आप शिभी को बितायते कि यश में यश शत्रू ताकतवर बन चुका है जिया दोसों और धेरी धेरी ये ताकतवर ही बनते जा रहा है आप शुभी को बता दें कि ये जो शत्रू है ये तीन शत्रू काफि शक्ति शाली है जो कि आपको जांशेब मारना चाहता है ज्या दोस्वं ये चाहता है कि आप कब इनके जॣकाल से हट जाएं और ये पूरी दरशेब आपके जॣकाल में राज कर्षि के आपके बताई हुए बातों पर आपके जो भी बात आपने किशी को बताई है जो भी आपने लाब के मौके बताएं को भी एशे गुप्त राज की शिक को बताएं उन्हें जानकर ये आपके शारे लाब को लेना चाहते हैं ये परकार्श कहें तो दोस्वों ये आपके जोनकाल में आपके जगहों पर ये राज करना चाहता है जिया दोसों हम आप शुभी को बिता दें कि दोसों यश में यह जो शत्रू है काफी ताकतवर बनते जा रहा है और काफी ताकतवर यह है लेकिन दोस्टों हम आप शुभी को बता दे कि ये आपके पीछे कई शालों से पड़ा है जिया दोस्टों और अब ये बहुत ज़्यादा परबल इस्तिती में है जब आपको ये जानशही मारना चाहता है क्यों दोस्टों इनका वज़ा या है और पिछले कई दिनों से आप उनकाल में बहुत ही खुश नजर आ रहे हैं आप शबलताओं को प्राप्त कर रहे हैं जिया दोस्टों आप सभी को बता दे कि आपने महना से जितना ही धन को गठा किया है आप महना से परिश्रम करके जो भी खुशियां पाते हैं दोस्टों ये खुशियां भी इन्हें देखी नहीं जाती जिया दोस्टों ये आपके जान की दुश्मन बने पड़े हैं जिया दोसों और दोसों यश में आपको उन्षे शावदान होना बहुत ज़्यादा जरूरी है जिया दोसों इसलिए आज की इस वीडियो को आप भूल कर भी मिश्मत कीजिएगा जिया दोसों इन्हें अंत तक ध्यांस देखिएगा इस वीडियो में हम आपको हरी कोह बात ब पाएंगे और कौन व्यक्ति है इसका नाम क्या है दोस्तों आज की इस वीडियो में हम आपको वह भी बताएंगे शंकेति देंगे जिनसे आप इन्हें अच्छी तरहके से पहचान भी पाएंगे तो दोस्तों वीडियो बहुत ही ज्यादा विश्यश है अगर आप इन्हें अ और कौन सी कार अब आपको नहीं करने है शारे विश्यश बात है वीडियो को द्याँचे दिखिएगा तो आई दोस्तों बात करते हैं शरपर्तम जोबी भगवान शनी देप के शच्चे भगते हैं जोबी भगवान भोलनात के शच्चे भगते हैं वीडियो को एक प्यारा बावशी जय भुलिनात जय शनीदेव जरूर लिखेगा दोस्व भगवान भुलिनात और शनीदेव की अश्रिम की परदिष्टी आप शबी को ब्राप्त होगे जिवनकाल में आपके शंकत इन शत्रूं से रक्षा आपको करेंगे जी हां दोस्व तो आई दोस्व बात करते हैं दोस्व शब से पहले आप शबी को बता दें आप इस बात कर ध्यान रखें कि दोस्व यह जो शत्रू है यह आपके गुपतर शत्रू है यह आपके अपने में ही छिपे हैं जी हां दोस्व इस बात का आपको ध्यान रखना है आपको यह नहीं शमाज़ना है कि यह शत् गुपतुरूप से आपके अपने ही हैं, जो आपके शात रहते हैं, आपके शारे राज को ये पता करने के कोशिश करते हैं, और बहुत शारे बाते आप इनको बताते भी हैं, और यह नहीं बातों को जान कर, यह आपको बहुत बात नुक्शान करने के भी कोशिश करते हैं, जी हां दोष्न ओप इश्वात का आपको ध्यान रखना है जी हां दोफ़रों शादि आपको पता दे कि कई बार यह आपको परिशान किया है कई बार इनों ने आपको इतनी बड़े धोके दिये हैं जिनसे आपको बहुत ज़्यादा अफशोश हुआ है नुक्षान हुआ है और दोस्तों कई बार एकशा हुआ है जो कि यह आपको जानसे भी माना चाहा है जी हां दोस्तों कई बार इन्होंने आपके उपर एकशा शड़िंत रचा है जिसे आप समाज में आपका इजट ख्राब हो जाए, आप जेल से लिजाई, बहुत बार आपको इश्य परयास नहीं किया है, जिये दोस्वों, बहुत शारे जातक तो जेल भी जाते हैं, जो नहीं गए हैं, लेकिन आपको इस बात कर ध्यान रखना है, कि यह जो शत्रू है, बहुत ही शक्ति शाली बन रहा है, क्यों दोसों ये आपके ही शात रहता है आपके ही शात उठना बेठना इश्का होता है इसलिए ये आपके राज को जानकर काफी सक्ति साली होते जा रहा है तो दोसों आपको इश्बात काव शक्त ध्यान दखना होगा और दोसों आम आप शुभी को बताया दें कि ये शत्रू एक नहीं है दोसों चार पांच शत्रू है जिन में से तीन शत्रू आपके जिनकाल के लिए बहुत ही ज़्यादा नुक्षान दायग बन रहा है एक परकार्श कहें श्रब से ज़्यादा हानी आपको उशी ने पहुंचाया है जियां दोसों दोसों आपको बताया दें कि ये शत्रू आपके ही शाथ रहते ही और दोसों आपके ही शाथ रहकर आपके शारे राज को जानते हैं इसलिए दोस्तों आपको बिल्कुल ही बरवाद कर देना चाहता है और कई बार ये आपको बरवाद भी किये हैं करिशारी कारियों में आपको नुक्षान भी कराए हैं और बाद में आपको दिलाशा भी दिया है कि ये तो आपको किश्मत में नहीं था ये होनी था जो हो गया लेकिन दोस्तों आपको इस बात का खाज ध्यान रखना है कि अब उशे आपको ये गलती नहीं करनी है जो कि हम आपको बताने वाले हैं उनसे आपको शमल कर रहना होगा और कुछ बातों का आपको बिशीर ध्यान रखना होगा दोस्तों इस बात का आप ध्यान रखें अगर आप कुछ गलत नहीं करेंगे तो आपका ये बाल भी बांका नहीं कर पाएगा आप इस बात से निस्जित रहें कि कोई भारी दुश्मन होता तो आप लड़ लेते लेकिन दोस्तों जब आपके अपने ही घर के लोग आपको परिशान करने में लगजाई तो दोस्तों बहुत ज़्यादा दुख होती है बहुत ज़्यादा तकलिफ होती है और ये तकलिफ आप किशी और को भी बताने ही शक कि दोस्टों आप इस बात का बहुत फास छयार रहा हैं कि ये शत्रू आपके शाद घुमते हैं और ये आपके अपने खाश आदमी हैं ये आपको आगे बहुत यदी मिठा भोली 말़ते ही और फीट फीचे ये आपके चुरा भूखने का कार्य करते ही और शामने जब भी आजाए तो दोस्तों ये अच्छी बनने का दिखावा बहुत अच्छी तिरकेश कर लेते ही और आप इन पर बहुत ज़्यादा यकिन भी कर लेते ही जिए दोस्तों आप बहुती शरल स्वभाव की इंशान होते ही आपके अंदर छल नहीं होता है इसलिए आप भी सोचते हैं कि शामने वालों को भी अंदर छल नहीं होगा लेकिन दोस्तों ये कल्यूग में शारा इंसान आपके जिसा नहीं है दोस्तों अगर शबी लोग आपकी जिशे होते तो दोस्तों इस धर्दी पर दुख दर्दो और शंकट की चमिश्या कभी भी नहीं आते जिए दोस्तों आप शबी को बतादे कि ये इनसान आपके पीट पीछे हमेशा खंजर भुकने का कारे करते रहता है तो दोस्तों आपको अब क्या करना है दोस्तों आप शबी को बतादे कि अब आपको एसे लोगों के शाथ अपने जोनकाल की गुपत बातों को बिल्कुल बेश्वाजा नहीं करना है जिया दोस्तों आपके शत्रू आपके इनी शुबातों को जान कर आपको सती भोजाने का कार करते हैं जिया दोस्तों तो आई दोस्तों अब हम आपको बताते हैं कि शत्रू शे बचने के लिए आपको कौनशे महा उपायर को करना चाहिए फिर दोस्तों हम आपको बताएंगे कि आखिर आप अब आपको कौशे शावधानियों को रखनी है जिन्से सत्रू आपको परिशान ना करे और आपके जुनकाल में जोवी गरों के जिती है वे आपके शाथ दे और आप तरक्य के शियूने पर चुड़ें जी हैं दोस्तों त जबसे फ़ेले अगर आप शत्रू का नाम नहीं जानते हैं तो दोस्तों एशे में आपको कौनसे उपाय को करना चाहिए। दोस्तों हम आप शिवे को बता दे कि कभी कभी आपको इनमेशे शुन्दर कांड का भी पाथ करना चाहिए। दोसों इश्या करने शे शत्रू की जो बधाई होती है शत्रू के जो विनाश कारी शर्णिंतर होते हैं दोसों वो शमाप्त होते हैं और शत्रू अपने ही जुनकाल में श्वेहिं के ही कारियों में उलत्ती जाते हैं जिनके कारण वो किशी अन्य के कारी में अर्चने डालने के लिए शम्य ही नहीं निकाल पाती एक परकार शुके हैं तो दोसों इन में इतने शक्तिशाली है कि शत्रु खुद के ही सिडेंतर में फस जाएंगी जे दोसों शाद शाद हम आपको बता दी कि जो शत्रु आपको प्रिशान करना चाहेगा दोस्वों वो खुद ही प्रिशान होगा और कोई भी आपका च्छाकर भी बाल भी मांका नहीं कर पाएगा शाद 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 दोस्वों आपको शमिश्मे पर दुर्गा चाली शाखा भी पाठ करना चाहिए इश्य भी काफी हद तक लाख होता है शत्रू का नाश होता है जिया दोस्तों शादिशा दोस्तों एक कारगर और एक अच्चुक महा उपाई बताने जा रहे हैं जिनसे आप शत्रू का नाम जानते हैं तभी दोस्तों इश उपाई को किजिएगा जे दोसों ये काफी ही शक्तिशाली उपाय है इन्हें करदेने शे कोई भी व्यक्ति न शोशकता है तो दोसों अगर आप शत्रु का नाम जानते हैं तभी इनका उपाय किजीगा परना दोसों इनका उपाय मत किजीगा दोसों आपको क्या करना है कि शत्रू का अगर नाम जानते हैं तो आपको 38 दाने उड़त के दाल लेने हैं शादि शाद दोसों 40-42 दाने आपको चावल के दाने लेने हैं जे दोसों चावल बिल्कुल ही टूटे ना होना चाहिए दोसों इस बात का ध्यान रखें और शादि शाद दोसों एक हरी निम्बू आपको लेना है जे दोसों और इन्हें ले जाकर संधिया के शमे शुर्यास्त की बाद किशी सुनजान जगा पर जे दोसों जहाँ पर कोई उष्ट में ना आए दोसों इस बात का ध्यान रखें शादि शाद दोसों आप शिभी को बता दें कि जहाँ पर जाए उस जगत चार रास्ता होना चाहिए जे दोसों अगर आपके कहीं पर वेशी रास्ते हैं चोटी भी रास्ते हो सकते हैं विदल चलने केओ रास्ते होने चाहिए उनसे कोई दिकट नहीं है लेकिन चारों तरप्षी आने जाने की रास्ती हो लेना वहां पर निंबु को चार भाग में कातना है और छे ऀंच या फिर आफ इंच का घड्डि खोओ कर उस घड्डे में अपने शत्रु का नाम लेना है जितने आपके शत्रु है उस निंबो के निच्यूर कफ उश में डालना है allora अग्र जब वे शारे निम्बू के रश गिर जाए तो दोस्तों चारो निम्बू को चारो दिशाओं में भेंग देना है एक परकार्शियों के हैं तो दोस्तों चारो रास्तों में उन्हें फेक देना है शादिसा दोस्तों आपको जो उड़त के दाल और जो चावल के दाने हैं उन् और जब भी आप एक किरिया करें कोई आपको रोके टोके ना इस बात का ध्यान रखें दोस्वों एक किरिया करने के शाथ दिन के मात रहे दोस्वों आप देखेंगे कि जो आपके शत्रु है जिनका आपने नाम का जब किया है दोसों वो धीरे-धीरे विनाष होने लगेंगे उनका बरवाइदी शुरू हो जाएगा जी है दोसों और वो अगर आपके अपने है शगेश बंधी है तो दोसों ध्यान रुखेगा वो आप शिल्माफी भी मांगेंगे जी है दोसों लेकिन आपको करना क्या है कि आपको कुछ भी नहीं बोलना है आपको बोलना है कि हम कुछ ने किये हैं वरना दोस्तों आपकी जुनकाल में भी बहुत बड़ा शडेंतर हो शकता है, आपके लिए भी विकट परिस्तिती बन शकती है, तो इस बात का आप ध्यान रखेगा, शादिशा दोस्तों आगे आपको क्या करना है, दोस्तों एक और बात घर्शी कभी भी किशी कार के लिए जायें, तो कीशी भी इन्शान को बतायें नहीं कि इस जगा पर जा रहे हैं, इस कारी के लिए जा रहे हैं, जेर दोस्तों आपको अपने इन्शान को भी बताने से, आपको परहश करना होगा, कि दोसों ये जो शमय हैं आपके लिए अपने ही लोग आपके शत्रू बनते जा रहे हैं जे दोसों आपकी तरकी को कोई भी इंसान देख नहीं पारा है जे दोसों आप शुबी को बता दें कि यश में आपको बहुत इप महत्मुन बातों का ध्यान रखना होगा जे दोसों अगर आप बाहर निकलते हैं वहाँ चलाते हैं थोड़ी शावधाने से चलाएंगे तो आपके लिए बहतर होगा रास्ति में कहीं भी जाएंगे तो आपके लिए बहतर होगा दोसों अगली बात यश में आपको गुप तुर्पशे शत्रू आप शे लड़ाई भी कश्रता है इस बात का ध्यान रखें यश में किशी शे आपको लड़ाई जगरा बिलकुल भी नहीं करना है एशरब कारियों में बिलकुल भी आपको नहीं पड़ना है अगर कोई आपका मित्र किया काउं में लड़ाई जगरा हो रहा हो तो दोसों वहां से आपको हटकर घर की और आ जाना है जिया दोसों उसके लड़ाई में आपको बिलकुल भी दखलन दाजी नहीं करना है वरना जो भी दो लोग लड़ रहे हैं अगर आप उसके बीच में जाएंगे तो दोस्तों शारा मुशिवत आपके शर्पर ही पढ़ सकता है जिए दोस्तों इसलिए आपके लिए अच्छा होगा कि कोई भी मुशिवत के शमे आप अपने आपको ध्यान रखें और आपको अपने घर आ जाना है जिए दोस्तों ये श्रमें हैं आपको अपने घर का गुप्त युजना इवंग नई कारवार की शुरुवात करना चाह रहे हैं दोसों ये शर बातों की जो कोई भी खबर किशी भी किशी इंसान को ना दे चाहिए आपके कितना भी शगेद इत्रेदार हो या फिर किशी भी शगेशमंदी हो जी भी नुक्षान होगा कारियों में आपको शपलता पराप्त हो जाएंगी तो दोसुष बात कर ध्यन रखें शार गए शातिशा दोस्वों जो शत्रुव है वह कौन है उसको पहचानने के लिए आपको किन भातों का ध्यन रखना है आपको शमज में अगरा जाए कि वह कौन है कौन्षा इंशान है लंबे शिमिशे आपके पीछे पड़ा हुआ है आपको कई बार दोस्तों मुश्यवत में भी फशाना चाहा है कई बार आपको कोट के चकर भी भी लगना चाहा है जेल के चकर में भी वह पड़ोने चाहा चुगा है जे दोस्तों कई बार उनकी शफल भी हुए है लेकिन भगवान भोलेनात की किशपा आपके शाथ होने के कारण दोस्तों कई बार आप छुट भी गए हैं उस शमश्याएं आपके शाथ से हट भी गया है जी हैं दोस्तों शाथ शाथ आपको बता दे कि अगर गाउं शमाज में रिस्ता मानते हैं तो दोस्तों वह आपको लक्ष रखता है थोड़ा ध्यान से शमझना है कि दोस्तों इस बात को आपको लंबे शमश्याश करने का प्रयाश कर चुका है जेल भीजने का भी प्रयाश कर चुका है दोसों शीदे शब्दों में कहें तो दोसों आपके जान लेने का भी प्रयाश बहुत शारी लोग कर चुके हैं जे दोसों ध्यान से सोचेंगे तो कुछ दोसों आपको शमयर में भी आ जाएगा उस ये आपको शत्रक रहना होगा और कभी भी उनके कुछ बातों में आपको कुछ भेजना नहीं है कोई बात कहेगा कुछ भी बातों में आपको कुछ भी चाहे लालस देगा दोसों उनके बातों में आपको आकर कोई भी कार नहीं करनी है इस बात के बशाब ध्यान लगें नहीं तो दोस्तों मुश्वत में ये आपको डाल सकता है और दोस्तों ये शमय घर के आशपाश कि लोग आपको इसमें अपने पतनी बच्चों के खिला भी आपको भड़का शकता है जे दोस्तों आपको उस इस्तान से भी आपको शतक रहन होगा और दोस्तों उसके बाद दोस्तों इक शब्दों में कहें तो इंशान आपको चाहता है कि केशी आप अपनों में ही लड़कर अपनों में कटकर दोस्तों अपना नुक्शान कर बेटें और ये बिना कुछ किये ही आपके लाब लिशके जिहां दोस्तों यो कहें तो शांप बिं मर जाए और लाठी भी ना डूटे तोसनों इस शड़नत को लेकर शावदान है रहना है आर शत्रु के लिए आपको उपाय करना है ऺड़ोसों उनके लिए आपको निश्यूंत रहें कि यह शत्रु आपका बाल भी बांकाण नहीं कर पाएगा जिसे दोस्तों आगे हम कुछ आपको महत्पुर्म बात बताने वाले हैं जिनसे दोस्तों आपके जुनकाल के और भी बहुत शारी कारे आपके लिए बहुत यहुशान हो जाएंगे जैसे कि दोस्वों आपकी कोई भी शरीशनमंदी हो जिनको पेशा देना बहुत ज्यादा वो शक है जो अपशी पेशा मांग रहा है तो दोस्वों इस बात कर दया रहेगा कि पेशा मांगते शमे आप उन्हें दे देजेगा लेकिन दोस्WAY उधार कहने की बात उन्हें मत बोलिएगा दोस्वों अगर व transparence की हैं जो हम उधार मांग रहे हैं तो दो दोस्वों पहइशा भिल्कुल भी मत दिजेगा दोस्वों अगर वो iCD यह पेशा हम इशकाम में लगाएंगे तो दोसों आप उन्हें पेशा दे सकते हैं लेकिन ध्यान रहें आप अपने बज़ट को देखते हुए दिजेगा और दोसों शुरियास्त के बाद आपको पेशा बिलकुल भी नहीं ध्यनाए इस बात के ध्यन रखें अगर आप शुरियास्त के बात दे देंगे तो दोसों आपके जुनकाल में माता लक्षमी हमेशा प्रिशन रहेंगी जी हैं दोसों शादे शाद शाद दोसों हम आप शिवी को बदा दें कि कोई भी आपके रुजगार में शत्रू बन रहा है तो दोसों उसके लिए आपको कौशे उपाय करना चाहिए दोसों इन बातों को आप ध्याश शुनिएगा दोसों आप किन्नर को हरे रंग का वस्तर दान करें हरे रंग के चूड़िया आप उन्हें दान कर सकते हैं इसी दोस्तों जो भी अकाल आपके घर में आ रहा है जो भी बधाएं आपकी जुनकाल में आ रही है जो भी बड़ी मुश्यवत हो कितनी भी शमिशाएं वो शभी शमापत हो जाएंगे धर में बिर्द्धी होना प्रारम हो जाएगा नई रोजगार की प्राप्ती होगी शादिशा दोस्तों जो लोग नई रोजगार की जो है कामना कर रहे थे उन्हें मन्चाहर रोजगार भी इन्से मिलती है तो दोस्तों यह जो हैं बहुत ही शिद्व पाए हैं इनहें आप जरूर ही किजीएगा शादिशा दोस्तों आप शिभी को बता दे कि माता लक्ष्मी को प्रशन के लिए एक आपको मालक्श्मी का शुकत का भी पाठ करना चाहिए जिद्धू मालक्श्मी के लिए जो उश्का मंत्र है अगर रोजाना नहीं कर सकते हैं तो दोस्तूं शुक्र्वार के दिन आप आप आवशे किजेगा अगर आप बाहर में हैं, काम में कारे रथें तो दोस्वों शुक्रवार के दिन कीज़ेगा, अगर आप घर में हैं तो दोस्वों आप रोजाना भी शुबर उटकर कर सकते हैं, नहादो कर बिल्कुल ही पुजा पार्ट की शमागरी को लेकर दोस्वों आप इस उपाय को बहुत यदिक बड़ोत्य होती हैं, नई कारोबार मिलते हैं और जो भी कारोबार हैं, उनमें दिंदुगनी रात, चोगनी तरकी व्यक्ति को मिलते रहता है, जिया दोस्वों, शाद शाद हम आपको बता दें कि इकार में अगर आपको आशुबलता हांत लग रही है या फ धन में काफी आपको बड़तरी देखने को मिलेंगी और जो भी तरकी का शुरूत है, वो बढ़ेगा, रुजगार कारोबार में आपको नई उम्मेदें दिखाए देंगी, नई अपरजूंटी आपको मिलेंगी और आपका कार देखते ही देखते बढ़ता चले जाएगा, जी हां दोस्तों, शादे शाद हम आपको बड़ा दे कि अगर आप अपने जुनकाल में आर्थिक तंगियां शे बहुत ज़्यादा प्रेशान हैं, तो दोस्तों आपको करन्याओं का शमान करना शुरू कर देना है, यानि कि दोस्तों इस तरी का आपको अपमान करने से इतनी भी बड़ी नोकरी कर रहे हो, शरुपीट कर रहे हो या पिर कोई भी बड़ा दहनदा आपका क्यों न चीर रहा हो, जी है दोस्तों इस बात का ध्यान रहिए है, आपको करन्याओं का शुरूत मान नहीं करना है, इस तरी शाखशाद मालक्षमी का रूप होती है, जी उपर माता लक्षमी का शुरूत माना जाता है तो दोसों आपको कभी भी किशी भी औरत को आप शब्द नहीं बोलना है जी हां दोसों इस बात कगर आप ध्यान रखेंगे तो दोसों आपको हमेशा माता लक्षमी जी का शिर्बात प्राप्त होगा माता लक्षमी जी हमेशा आप शे प्रशन रहेंगी और धन श्रमपति में आपको हमेशा ब्रिदी रिखने को मिलेगा कभी आप धन को लेकर पिशान नहीं रहेंगे तो दोसों इस बातों को आप ध्यान रखें तो दोसों यह जो उपाय है यह आपके लिए बहुत तेव महत्वन उपाय है इन्हें अंगल में हो धन्यवाद